तुम्हें देखते ही रहना, तुम्हें सोचते ही रहना गौड जी, सर्मोनाईजर ओफ गीता, अर्थात गीता का भगवान, गौड है इस संबंद में एक छोटी ची फिल्म आपके समक्स प्रस्तुत होने जा रही है इसको प्रस्तुत करने का अर्थ है कि सभी का नाता अपने प्रविता से जुट जाए तो कि हम भी निराकार अत्माएं है लेकिन अपने को भूलते भूलते हम अपने को साकार मनुसमान बैठे है इसके साकार जो हमारे देवी देवता है उनसे ही हमारा संबंध है, उनकी हम भक्ति करते हैं, उनसे ही हमें प्यार करते हैं, इसमें कोई अर्चा नहीं है, शिरीकर्ष्णिया, शिरीराम, महां दिपता थे, नेक्स्ट कुछ गौड में कहा जा सकता है, पंतु यदि हमें उनके समान बनना हो, तो हमें अपनी यह जैसे भगवान इसका बाब है, है, और हम तो अधस कुछ ही नहीं, तो अच्छ है, आपने नहीं सुनाए, भगवान के हाथों मरने पर तो तुरंट मुक्ति मिल जाती है, कि इन मैनों के पास सास्त्रों से बढ़ कर भी कुछ अलग ज्यान है, हमारी तो यह मान्यता है, क इस चोड़ो, है, विनास काले विपरीप होती, क्या भगवान को बार बार गीता का ज्यान सुनाने आना पड़ता है, पर असल में फोर्स प्राइस तो सिर्फ शिव बाबा का है, यह ध्यान में रखते हुए, इस चोटी सी फिल्म की रचना की गई है, और हम पून विश्व विश्वास है, कि देवी देवता धार्म की सभी आत्मा है, पाधि सनातन देवी देवता धार्म की सभी फॉलोर्स इस सत्थ रहस को उनुभाव करेंगे, कि यदि हम निराकाव सर्व सक्तिवान परंपिता से अपका संब्द जोड ले, जिसे ना जियोग कहा गया है घीता म तो हम सिरिक्रशन जैसे देवता बन सकते हैं, अर्से नारायन और नारिशे सिरिलक्ष में बन सकते हैं, हमें बोल विश्वास है, यह फिल आपके जीवन को नई दिसा प्रदान करेगी, आपके विचार उकमान बनाएगी, और आपको सोल कॉंसियसनेस में स्थापित करके, नेरा कार प्रदिता से उन्दयोग जोडने में साथधक मुमी ख़िवाएगी, हमें जैने झाल झाल गीता ग्यान के साथ सर्वात्माओं के पिता का ग्यान होता तो लोगों का बुद्धी योग परमात्मा से जोता